नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्य में 15 फरवरी तक Kishan credit card को लेकर चलेगा सघन अभियान। Bihar से बिजली बेचकर सरकार कर रही है कमाई। Kaimur में राज्य के दूसरे tiger reserve बनने से Shahabad क्षेत्र का होगा कायाकल्प। Bihar में omicron नहीं, delta ही ला रही है तबाही। अब नई गाइडलाइन के साथ होगी Bihar cabinet की मीटिंग। अब चले बढ़ते हैं Bihar के शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। राज्य में 15 फरवरी तक Kishan credit card को लेकर चलेगा सघन अभियान। राज्य में कृषि से जुड़े रोजगार को बढ़ावा देने के लिए Kishan credit card को बढ़ावा दिया जा रहा है, जिसके तहत अभियान चलाकर किसानों को क्रेडिट कार्ड जारी करने की कवायद की जा रही है। ये जानकारी बीते दिन राज्य बैंकर समिति की उनासीवीं बैठक में Bihar के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद ने दी, जिसके तहत उन्होंने कहा कि Bihar में पंद्रह फरवरी तक Kishan credit card को अधिक से अधिक किसानों के बीच निर्गत करने के लिए राज्यव्यापी सघन अभियान चलाया जा रहा है। इस दौरान उन्होंने कहा कि राज्य की अर्थव्यवस्था की मजबूती के लिए कृषि और इससे जुड़े क्षेत्रों का विकास होना जरूरी है, इसलिए कृषि, पशुपालन, मुर्गी पालन, मत्स्य पालन आदि क्षेत्र में साख वितरण के लिए अधिक से अधिक किसानों के पास Kishan credit card होना जरूरी है, ताकि ग्रामीण क्षेत्रों में अधिक से अधिक आजीविका के साधन और रोजगार के मौके मिलते रहे। राज्य में अब अविश्वास प्रस्ताव के जरिए नहीं हटाए जा सकेंगे Mayor और उप Mayor. Bihar में एक नई व्यवस्था की तैयारी की जा रही है, जिसके तहत नगर निगम की सरकार को उनके कार्यकाल के बीच हटाया नहीं जा सकेगा। इसका मतलब यह है कि अविश्वास प्रस्ताव के जरिए नगर निगम के Mayor और Deputy Mayor को उनके पद से हटाया नहीं जा सकेगा। यह व्यवस्था Bihar सरकार के नए नगर पालिका संशोधन एक्ट में की गई है, जिसे मंजूरी के लिए राजभवन भेजा गया था और अब राजभवन की तरफ से ये अध्यादेश विधि विभाग को भेज दिया गया है, जिसमें जरूरी संसाधन विधि विभाग करेगा। आपको बता दें कि इस एक्ट के पारित हो जाने के बाद एक और जरूरी बदलाव हो जाएगा, जिसके तहत नगर प्रमुख और उप प्रमुख का चुनाव चुने गए वार्ड सदस्य द्वारा नहीं बल्कि जनता खुद अपने वोट से उन्हें चुनेगी। विधि विभाग द्वारा संशोधन के बाद ये नियम Bihar के सभी दो नगर निकायों में लागू हो जाएगा। Bihar से बिजली बेचकर सरकार कर रही है कमाई। Bihar में एक दौर ऐसा भी था जब बिजली की किल्लत होती थी, गांव घरों में तो घंटों बिजली गुल रह, रहा करती थी, लेकिन इस क्षेत्र में Bihar सरकार ने स्थिति पूरी बदल दी है और अब एनटीपीसी के थर्मल पावर, एनएचपीसी के हाइड्रो पावर के अलावा सौर ऊर्जा और विंड पावर और अन्य पावर प्लांट के मिलने वाली बिजली के साथ ही बाढ़, बरौनी और नवीनगर बिजली घर से बिजली की आपूर्ति शुरू होने के बाद Bihar सरप्लस पावर state बन गया है, जिससे राज्य भर में पावर डिस्ट्रीब्यूशन के बावजूद बिजली बच रही है। इस कारण अब सरकार भी इस सरप्लस का फायदा उठा रही है और जरूरत के बाद बचे हुए बिजली को बाजार में बेचकर योजना एक से डेढ़ करोड़ की कमाई कर रही है। बता दें कि राज्य में अभी तक बिजली की डिमांड रोजाना पैंतालीस सौ से पांच हजार मेगावाट है।
Kaimur में राज्य के दूसरे tiger reserve बनने से Shahabad क्षेत्र का होगा कायाकल्प। Bihar में वाल्मीकि नगर के बाद अब Kaimur जिले में जल्द ही राज्य का दूसरा tiger reserve बनेगा और इसका फायदा Kaimur जिले की अर्थव्यवस्था को जमकर मिलने वाला है। साथ ही साथ Shahabad क्षेत्र का भी कायाकल्प होगा और इस क्षेत्र में पर्यटन का विकास होने की यहाँ के स्थानीय लोगों को भी फायदा होगा। इस बारे में केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने बताया कि क्षेत्र भ्रमण के दौरान अक्सर स्थानीय लोग यहाँ पर बाघ देखने के बारे में अवगत कराते रहते हैं। पूरे Shahabad क्षेत्र में वन अभ्यारण्य को लेकर काम हो रहा है। यहाँ पर विभिन्न तरह के प्रवासी पक्षी भी आते हैं। इसे ध्यान में रखकर कार्य योजनाएं तैयार हो रही है। Bihar में omicron नहीं, delta ही ला रहा तबाही। देश भर ही नहीं दुनिया भर में omicron वेरिएंट का खतरा सता रहा है, मगर Bihar में delta और delta plus variant के मामले ही सबसे ज्यादा पाए गए हैं। राज्य में पॉजिटिव लोगों के सैंपल की जीनोम सीक्वेंसिंग कराई जा रही है, जिसमें ज्यादातर रिपोर्ट में delta या delta plus variant से ही संक्रमण पाया जा रहा है। रिपोर्ट के अनुसार 800 सैंपल में से चार की जीनोम सीक्वेंसिंग रिपोर्ट आई है, जिसमें केवल एक में omicron से संक्रमण की पुष्टि हुई है। बता दें कि ये रिपोर्ट Delhi के लैब से आई है। वहीं दो जनवरी से Patna के आईजीएमएस में भी जीनोम सीक्वेंसिंग शुरू हुई है, जहां पच्चीस सैंपल की सीक्वेंसिंग शुरू की गई। इन सैंपलों की रिपोर्ट आने में करीब एक सप्ताह का समय लगता है, इसलिए अभी रिपोर्ट आना बाकी है। Patna में lockdown लगाने की मिली चेतावनी। राजधानी Patna में हर रोज एक्टिव केस हजार के पार पहुंच रहे हैं और अचानक से हुए इस बेतहाशा वृद्धि के कारण जिला प्रशासन के भी होश उड़े हैं। ऐसे में Patna जिला प्रशासन की तरफ से सख्ती के साथ पाबंदियों के नियम को अपनाने की चेतावनी दी जा रही है और लोगों को कहा गया है कि नियम तोड़ने पर आगे lockdown लगाया जा सकता है। दरअसल बीते दिन तीसरी लहर के पहले नाइट कर्फ्यू का जायजा लेने के लिए खुद डीएम और एसपी दल बल के साथ सड़कों पर उतरे। इस दौरान डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने साथ ही एसएसपी मानवजीत सिंह ने भी Patna के डाक बंगला चौराहा के पास नाइट कर्फ्यू का अनुपालन नहीं करने वाले संस्थानों के साथ साथ कई लोगों पर कार्रवाई की। साथ ही साथ डीएम ने सख्त चेतावनी दी कि अगर लोग हालत नहीं समझे तो आने वाले दिनों में lockdown लगाया जा सकता है। Corona के कारण चूड़ा दही भोज पर लगेगा ग्रहण। Bihar में मनाए जाने वाले प्रमुख त्योहारों में से एक मकर संक्रांति भी है, जिसमें लोग चाव से चूड़ा दही तिलवा तिलकुट खाते हैं और दूसरों को भी खिलाते हैं। खासकर सियासी महकमे में चूड़ा दही का भोज खूब फेमस है, लेकिन इस बार Bihar के नेता इस फेमस भोज का आयोजन नहीं करवा पाएंगे, क्योंकि Corona के बढ़ते मामलों को देखते हुए इस आयोजन पर ग्रहण लगता दिखाई दे रहा है। इस क्रम में जदयू के वरिष्ठ नेता वशिष्ठ नारायण सिंह ने सबसे पहले इस आयोजन को स्थगित करने का फैसला लिया है। आपको बताते चले कि जदयू नेता वशिष्ठ नारायण सिंह के आवास पर दही चूड़ा भोज में हर साल सियासी मेला लगता है। यहाँ न केवल जदयू के नेता बल्कि सहयोगी और अन्य दलों के नेताओं को भी आमंत्रण दिया जाता रहा है। हालांकि इस बार Corona ने आयोजन पर ब्रेक लगा दिया है। Bhagalpur में 24 घंटे के अंदर oxygen plant शुरू करने के मिले निर्देश। Bihar के बढ़ते कोविड 19 मामलों के बीच Bhagalpur जिले में स्वास्थ्य व्यवस्था को जल्द से जल्द दुरुस्त करने की कवायद की जा रही है और इसका जायजा खुद स्वास्थ्य विभाग के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ले रहे हैं। इसके तहत मुख्य सचिव ने बीते दिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के तहत तैयारियों की जानकारी ली और साथ ही Bhagalpur के डेडिकेटेड कोविड अस्पताल में oxygen plant को 24 घंटे के अंदर चालू करने का निर्देश दिया। साथ ही उन्होंने इस दौरान कहा कि पिछली दोनों लहर की तैयारियों से ज्यादा सतर्क रहना पड़ेगा। इस बार होम आइसोलेशन में मरीज की संख्या अधिक रहेगी, करीब अस्सी फीसदी मरीज घर पर ही रहेंगे, इसलिए कंट्रोल रूम बनाकर ऐसे मरीजों की लगातार निगरानी की जाएगी। साथ ही बाजार में भी दवा की उपलब्धता की जांच करने को कहा गया है। जरूरी दवाओं की कालाबाजारी की सूचना पर तुरंत कार्रवाई के निर्देश भी दिए गए हैं। अब नई गाइडलाइन के साथ होगी Bihar कैबिनेट की मीटिंग। कोरोना के कारण अब राज्य मंत्रिमंडल के बैठक के नियमों में भी बदलाव कर दिया गया है। इसके तहत अब अगले आदेश तक परहेज के साथ Bihar कैबिनेट की मीटिंग होगी। नई गाइडलाइन के मुताबिक कैबिनेट की अगली बैठक वर्चुअल मोड में हो सकती है, जिसमें मंत्री अपने सचिवालय या आवासीय कार्यालय में बैठकर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक में शामिल होंगे। साथ ही साथ वर्चुअल बैठक में गोपनीयता बनी रहे, इसके लिए सरकार ने सख्त निर्देश भी जारी किया है, जिसके तहत वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कक्ष में मंत्री विभाग के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव और सचिव के अलावा कोई और नहीं रहेंगे। साथ ही अन्य लोग बैठक कर प्रवेश नहीं कर सकेंगे। इस दौरान वीडियोग्राफी, फोटो खींचने या फोटोकॉपी आदि पर भी प्रतिबंध रहेगा। Bihar में गरीब परिवारों को अपना घर पाने का सुनहरा मौका। राज्य में रह रहे वैसे लोग जिनके सर के नीचे छत नहीं है, यानी जिन्हें अपना घर नहीं है, उन्हें एक शानदार मौका मिल रहा है, जिसके तहत Bihar सरकार प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण से जुड़ने का एक और मौका ग्रामीण वंचित लोगों को दे रही है, जिसके तहत इसके पात्र परिवार अपना नाम जुड़वा सकते हैं। इसको लेकर ग्रामीण विकास विभाग ने पीएम आवास की स्थायी वरीयता सूची में अतिरिक्त पात्र परिवारों को शामिल करने के लिए ग्राम सभाएं आयोजित करने का निर्देश दिया है। साथ ही कहा है कि मार्च 2022 तक इसके सत्रह प्रतिशत लक्ष्य को पूरा करना है। लाभुक परिवार के नाम जोड़ने के बाद उनके आवास और प्रस्तावित स्थल की जियो टैग फोटो और अन्य जानकारी आवास ऐप पर अपलोड की जाएगी, फिर उसे ग्रामीण विकास मंत्रालय भेज दिया जाएगा। Bihar में Delhi से भी खराब हुई इन जिलों की हवा। Bihar की आबोहवा में छा रहा प्रदूषण नया रिकॉर्ड बना रहा है और अब देश की राजधानी Delhi से भी कई गुना ज्यादा यहाँ की हवा खराब पाई गई है। आपको बता दें कि इस बार राजधानी Patna नहीं बाकी कोई और जिला प्रदूषण में अव्वल आया है। बीते दिन बक्सर जिला देश का सर्वाधिक प्रदूषित शहर रहा, जहां एयर क्वालिटी इंडेक्स चार सौ छप्पन रिकॉर्ड किया गया। इसके अलावा मुंगेर, छपरा, सिवान, मुजफ्फरपुर, सासाराम, गया और दरभंगा में भी ज्यादा प्रदूषण रिकॉर्ड किया गया है। वहीं Delhi में प्रदूषण की मात्रा दो सौ चौवन दर्ज की गई है। इस बारे में Bihar राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद के अध्यक्ष डॉक्टर अशोक कुमार घोष ने कहा है कि कोहरे के कारण प्रदूषण जाम जमसा गया है। सड़कों पर बालू ढो रहे गाड़ियों के परिचालन से हवा में उड़कर धूल कोहरे को और भी घना कर रहे हैं, जिससे ज्यादा परेशानी हो रही है। राजद विधायक ने स्वास्थ्य अधिकारी की लगाई क्लास। Bihar में दूसरी लहर के दौरान स्वास्थ्य महकमे की दुर्दशा सामने आई है, जिस पर काफी बवाल मचा था और अब तीसरी लहर आने के बाद एक बार फिर से विपक्ष के नेताओं ने अस्पताल में स्वास्थ्य व्यवस्था को मुद्दा बनाना शुरू कर दिया है। इसी क्रम में राजद की तरफ से अस्पतालों का निरीक्षण किया जा रहा है, जिसके तहत बीते दिन वैशाली के जिले के महुआ से राजद विधायक मुकेश रोशन ने भी अपने क्षेत्र के अस्पतालों का जायजा लिया। इस दौरान अस्पताल की व्यवस्था को देखकर वो नाराज हो गए और वहां मौजूदा स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को खूब फटकार लगाई। बताते चले कि राजद विधायक जिला अस्पताल हाजीपुर के सभी वार्डों का घूम घूम कर जायजा लेते रहे और वहां की कमियों, गंदगी, डॉक्टरों की कमी आदि मुद्दों को लेकर के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को फटकार लगाई है।
साथ ही साथ सीएम नीतीश कुमार पर भी निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि एक तरफ Bihar की नीतीश सरकार ये दावा करती है कि Corona से निपटने के लिए पूरी तरह से तैयार है, लेकिन जमीन पर कोई काम नहीं हुआ है। सरकार Corona के नाम पर घोटाला कर रही है। tejashwi यादव ने सीएम नीतीश को साथ आने का दिया ऑफर। Bihar की सियासत में एक बार फिर से उलटफेर देखी जा सकती है, वो भी जातिगत जनगणना के मुद्दे पर, क्योंकि इस मुद्दे पर एनडीए सरकार के प्रमुख दल जदयू और भाजपा में मेल नहीं दिख रहा है। तो दूसरी तरफ विपक्षी पार्टी राजद खुलेआम सीएम को समर्थन देने की बात कर रही है। बीते दिन राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने इस बात को मीडिया में कहा था कि सीएम नीतीश कुमार को जातिगत जनगणना कराना चाहिए, इसमें राजद पूरी तरह समर्थन देगी। वहीं अब tejashwi यादव की तरफ से भी सीएम को समर्थन देने का ऑफर मिल रहा है। इसको लेकर पार्टी प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने न्यूज चैनल आज तक को दिए इंटरव्यू में कहा है कि tejashwi यादव सीएम नीतीश कुमार का साथ देने के लिए तैयार है, बस मुख्यमंत्री जातिगत जनगणना के स्टैंड पर अपने कदम पीछे ना ले। इस दौरान उन्होंने यह भी संकेत दिए हैं कि खास करके इस खरमास के बाद Bihar में बड़ा भूचाल आने वाला है। जानलेवा बन सकता है Corona का omicron वेरिएंट। अगर आप भी Corona वायरस के नए वेरिएंट omicron को हल्के में ले रहे हैं तो संभल जाए, क्योंकि यह वेरिएंट delta वेरिएंट की तरह जानलेवा साबित हो सकता है। इस बात की सलाह और चेतावनी खुद विश्व स्वास्थ्य संगठन ने दी है। इस बारे में WHO के महानिदेशक डॉक्टर टेड्रोस एडनोम गेब्रियसस ने कहा है कि omicron वेरिएंट कोविड के delta वेरिएंट के मुकाबले कम गंभीर माना जा रहा है, लेकिन इसे कमजोर की कैटेगरी में नहीं माने। उन्होंने कहा है कि अब omicron वेरिएंट भी delta की तरह लोगों की जान ले रहा है। साथ ही हॉस्पिटल में एडमिट होने वाले मामलों की तादाद बढ़ रही है। ऐसे में लोगों को सख्ती के साथ टीका लेने और सुरक्षा मानकों का प्रयोग करने की सलाह दी गई है। केएल राहुल ने बताई दूसरे टेस्ट में हार की वजह। बीते दिन दूसरे टेस्ट यानी कि जोहानिसबर्ग टेस्ट मैच में टीम इंडिया साउथ अफ्रीका टीम से हार गई। तीन मैचों की इस टेस्ट सीरीज के दूसरे मुकाबले में सात विकेट से भारत हार गई। वहीं अब इस मुकाबले में टीम इंडिया के कप्तान केएल राहुल ने टीम की हार की वजह बताई है। उन्होंने कहा है कि हम पहली पारी में पचास से साठ रन शॉर्ट रह गए थे। साथ ही उन्होंने कहा है कि दक्षिण अफ्रीका ने अच्छा खेला और वो इस जीत की हकदार थी। उन्होंने आगे कहा है कि पहली पारी में दो सौ दो का टोटल कम से कम पचास साठ रन कम था, जिस कारण हमें और रन बनाने चाहिए थे और उन पर दबाव बनाना चाहिए था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है Shravan Kumar, Ranju Devi, Subodh Kumar, R K technical, Nunnu Kumar, Shankar Mukhiya, Yogendra Singh, Naresh Kumar Bind, Rashmi Kumari, Pawan Nirala. आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारतीय टीम को साउथ अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में मिले हार का अहम कारण क्या हो सकता है? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।